नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? ऐसा माहौल चल रहा है जब से मैंने वो बैंगलोर वाली वीडियोस डाली हैं, क्योंकि कुछ लोग इतने परेशान हैं, इतने परेशान हैं कि भगवत गीता में कहावत है कि अहंकारी को उसका अहंकार ही मारता है। तो जो जैसा है उसको वैसा ही उसका फल मिलता है और अपने कैरेक्टर को, नेचुरल कैरेक्टर से वो बाज नहीं आता, वो सामने आ ही जाता है और वही उसके लिए घातक होता है। तो मैं आपको उन लोगों के फिर से वो कमेंट्स दिखाऊंगा जिन लोगों ने खुद ये प्रूव किया है कि बैंगलोर वाली हरकत, या एक तरीके से मैं ये शब्द यूज़ करूं कि उन लोगों ने बैंगलोर वाली हरकत को जस्टिफाई किया है। और अगर आप एंड तक रुकते हैं तो एंड में, सबसे एंड में, वीडियो के एंड में आ, फिनिश करने से पहले जस्ट एक कमेंट का वो सेक्शन मैं दिखाना चाहता हूं जिसके ऊपर मैंने एक अच्छा सा रिप्लाई दिया है। आप लोगों को देख के बहुत खुशी होगी, देखिएगा, बताइएगा, और अगर समर्थन करते हों तो वीडियो को शेयर करिएगा।
hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
और एक चीज़ और मैंने देखी और मुझे खनका, क्योंकि आपको पता है आपको हर जगह से इंस्पिरेशंस मिलते हैं, आपको हर जगह से समझना चाहिए और सामने फिर रखना चाहिए। तो मैंने वो जो चीज़ पढ़ी वो ये थी कि जिस तरीके से इन लोगों ने बैंगलोर में आगजनी की, गाड़ियाँ तोड़ी, पुलिस पे हमला किया, और पुलिस वाली बात पे भी एक आएंगे, एक पहलू है, थोड़ा रुकिएगा, देखिएगा। और जनता से एक मेरी रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट मेरी ये है जनता से, बीच में बोल रहा हूँ, बोलना बहुत ज़रूरी है। जो लोग आ, मेरी वीडियोस के समर्थन में, जो लोग कमेंट में ये कहते हैं कि I support you, like this video, सुन के अच्छा लगा, देख के अच्छा लगा, या जो भी समर्थन में बोलते हैं, उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग अपनी तरफ से वीडियो को शेयर करने का हर वो पॉसिबल प्रयास करें, हर प्लेटफॉर्म पे एक एक बार शेयर करने में कुछ नहीं जा रहा। मैं क्यों कहता हूँ, क्योंकि एक टाइम के बाद जिनकी जलती है ना, वो लोग रिपोर्ट करना चालू कर देते हैं, तो थोड़ी सी रीच का फ़र्क पड़ जाता है, तो वीडियो आ, की रीच उतनी ज़्यादा बढ़ नहीं पाती। मतलब बहुत सारे लोगों के यूट्यूब पे नज़र नहीं आएगी, वो लोग देख ही नहीं पाएंगे, तो रीच कम हो जाती है, कम हो जाती है, ख़त्म नहीं हो जाती। वो रिपोर्ट करके रीच ख़त्म कर नहीं सकते, लेकिन कम कर देते हैं, तो वीडियोस पे व्यू आना बंद हो जाता है। तो अभी जो वाले वीडियोस इसमें तीन हज़ार समथिंग थे, साढ़े तीन हज़ार, अब उस पर स्लो हो गया है, अब उस पर व्यूज़ बढ़ नहीं रहे, और उसके बाद जो मैंने डाली उस पर भी नहीं बढ़ रहे। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आप सपोर्ट करते हैं तो खुल के सपोर्ट किया करिए, ताकि अगले को कॉन्फिडेंस रहे कि हाँ मेरे पीछे लोग हैं, मतलब जो व्यूअर्स देख रहे हैं उनका भी समर्थन ज़रूरी है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि जो मैंने पढ़ा है वहाँ पे ये लिखा था कि जिस तरीके से ये लोग शहर जला रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, और जिस तरीके से उन्होंने दिल्ली को जलाया, फिर बेंगलोर को जलाया, और यूपी में फिर जो कांड हुआ, उससे एक तो आप पहले सीरीज़ देखिए, जब ये लोग हमारे देवी देवताओं को कुछ बुरा भला बोलते हैं तो हम अपने शहरों को जलाने नहीं निकलते, तो क्या हमें बुरा नहीं लगता? हम नहीं जलाने निकलते हैं। इनको जब बुरा लगता है तो पूरा शहर जला देते हैं, प्रॉपर्टीज़ तबाह कर देते हैं। पुलिस वाले जो हमारी सुरक्षा के लिए हैं, जो एक दिन पहले वो भी आम नागरिक की तरह घूम रहे होंगे, तो पुलिस वाले उनकी सुरक्षा के लिए भी हैं, उनको पचास से ज़्यादा पुलिस वाले जख्मी हैं, एस पी डी एस पी का लेवल का आदमी जख्मी है। तो ये लोग कर देते हैं तहस नहस। इससे ये चीज़ साबित होती है, और जो मैंने पिछली वीडियो में कही थी कि ये यहाँ के हो ही नहीं सकते, अपने शहर को कोई इस तरीके से नहीं जलाता मेरे भाई। कागज़ ढूंढना शुरू कर दो और तैयारी में रहो, कभी भी तुम्हारे दरवाजे पे दस्तक हो सकती है कि कागज़ दिखाओ वरना कट लो यहाँ से। समझ में आ रहा है? अपने शहर को इस तरीके से कोई नहीं चलाता। बस इतना ही कहना था, यही चीज़ मैंने देखी थी। आज उन दो वीडियोस पे बात करेंगे। एक वीडियो ये है, दिखा दूंगा अगर आपने नहीं देखी तो सरप्राइज भी हो जाओगे देख के। अब पता होगा कि इन लोगों से यही उम्मीद होगी, लेकिन सरप्राइज ये हो जाओगे कि वीडियो में भी है ये भाई, लोग वीडियो बना बना के बोलते हैं और अभी भी खुला घूमते हैं, पता नहीं अभी तक अरेस्ट हुआ है नहीं, एफ आई आर भी हुई है नहीं। तो वीडियो में साफ साफ कह रहा है कि इक्यावन लाख का इनाम है जो सर कलम करके ले आएगा वगैरह वगैरह। आप खुद पहले सुन लीजिए।
जो अपनी Facebook post पर हुजूर के शान में गुस्ताखी की है, मैं उसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूं और उस युवक को जो हुजूर की शान में गुस्ताखी की है, उस युवक का जो सर कलम करके लाएगा उसे मैं इक्यावन लाख रुपए का नकद इनाम दूंगा। और मेरे समाज के लोग, मुस्लिम समाज के लोग उस पैसे को इकट्ठा करने में मेरे साथ मदद करेंगे।
अब तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जाती है कि वीडियो शेयर करिए ताकि ये अरेस्ट हो जल्दी से जल्दी, समझ रहे हैं आप, वरना इस बार एक कांग्रेसी दलित मारा जाएगा। दलित बार बार इसलिए मेंशन कर रहा हूँ कि ये वही पाखंडी हैं जो जय भीम जय मीम के नारे के अंडर में दलितों को बहला फुसला के ये कहते हैं कि hindu जो है तुम्हारा शोषण करता है, तुम hindu नहीं हो, hindu से हट जाओ, मुसलमान बन जाओ, हम तुम्हें इज्जत सम्मान सुरक्षा फाइनेंशियल हर तरीके से मदद करेंगे। और जब मौका पड़ा तो सबसे ज़्यादा दलितों पर अत्याचार इन लोगों के द्वारा ही हुआ है, बहुत ज़्यादा हुआ है। कभी एक बार अच्छे से मैं इंसिडेंट्स के साथ सामने आऊँगा और इनकी पूरी पोल खोल दूंगा। तो आप इतनी मेरी हेल्प कर दीजिए कि इन वीडियोस को शेयर कर दीजिए ताकि ये जो वीडियो में आदमी जो बयान दे रहा है उसके खिलाफ एफ I R register हो जाए। अब दिखाता हूँ दूसरी वीडियो। ये बहुत फ़नी वीडियो है और जब मैंने इसको देखा तो मुझे भी बहुत हंसी आई, और लेकिन मैंने सोचा कि इसका तो भाई अब जिस हिसाब से कह रहा है ये शायद india की वीडियो ना हो, चलो पाकिस्तान की हो, चलो किसी और देश की हो। कह रहा है कि साइंस वाइंस छोड़ दो, Islam में जो लिखा है और प्रॉफिट साहब ने जो कुरान में पढ़ाया है वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें लिखी हैं उसके हिसाब चलो, धरती नहीं घूमती है, हाँ, सूरज घूमता है इधर से उधर। और आप पहले सुन लीजिए, वर्ड बाय वर्ड खुद सुन लीजिए, और हंसी आए तो कमेंट में बताना।
ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता है कि अर्थ जो है वो सूरज का चक्कर लगाता है।
ये लॉजिक ये गलत है बेटा। साइंस क्या, साइंस की ये थ्योरी जो है ना, ये दुरुस्त नहीं है। असल जो थ्योरी है ना वो कुरान और हदीस वाली है।
बिल्कुल।
और आला हजरत जो हमारे ना इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने ये प्रूफ किया है कि जमीन साकिन है, यानी जमीन मूव नहीं करती। साकिन को एक अच्छा सा वर्ड इंग्लिश का होता होगा साकिन का, स्टैटिक, अर्थ स्टैटिक पोजीशन में है, तो ये मूव नहीं करती। और साइंस कहती है कि जमीन मूव करती है।
जी।
आला हजरत हमारे इमाम अहले सुन्नत ने कुरान से साबित किया है कि जमीन मूव नहीं करती।
नहीं करती।
तो हमने बात कौन सी माननी है? Islam की, दीन की। आला हजरत ने Islam और दीन की बात ही की है। ठीक है बेटा, और कोई क्वेश्चन है जहन में?
तो फिर हमारा सुबह के टाइम पे सूरज आ जाता है, फिर चांद आ जाता है, तो फिर ये सर्कल कैसे चलता है?
बेटा ये सूरज और चांद तो ये तो मूव कर ही रहे ना।
मतलब
सूरज तो बेटा देखिए, सूरज अपनी गोल है, आपने देखा होगा ना, है? तो सूरज अपने अल्लाह के हुक्म से अपना जो भी इसका साइकिल है उसके साथ वो मूव कर ही रहा है। तो जहां जहां सूरज मूव कर रहा होता है वहां पर उसके टाइमिंग के साथ वो चीजें चल रही होती है ना। तो ये सूरज और चांद की जो गर्दिश है, ये सूरज और चांद का जो आना जाना है, अब सूरज और चांद को यूं समझे कि सूरज गुरूब हो जाता है, जैसे हमारे यहाँ से सूरज गुरूब हो गया तो कहीं तो सूरज तुलू हुआ ना बेटा, तो सूरज नजर आया कहीं, तो ये कहीं चांद सूरज ये सब अल्लाह ताला के हुक्म से अपने वक्त।
जी जी।
What? What the fuck? और अगर कोई ये देख चुका है मुसलमान, तो मुझे बताओ कि क्या तुम पढ़ाई लिखाई छोड़ के इससे ये सीखने वाले हो जो तुम्हारे कुरान में सिखाया जाता है? या तो तुम एग्री कर दो कि हाँ ये सब कुरान में सिखाया जाता है और यही सच है, या तो डिसएग्री कर दो कि शायद सिखाया भी जाता है तब भी ये गलत है। तो कुछ ना कुछ तो कमेंट में बताओगी, या यही कह के टाल दोगे कि मैं हेट स्प्रेड कर रहा हूँ, तब तो और पाखंड तुम्हारा एक्सपोज हो जाएगा। देखते हैं तुम कौन सा ऑप्शन चूज़ करते हो। खैर केबीसी नहीं चल रहा है, कुछ भी चूज़ करो तुम्हें मिलना कुछ नहीं, जलीलियत ही होनी है। हाँ, मैं दो बातें कहने वाला था, आ, पुलिस वाली और जो मैं कमेंट्स दिखाने वाला था। कमेंट्स में इन लोगों ने ये प्रूफ किया है कि जो भी prophet Mohammed के ऊपर कुछ भी टिप्पणी करेगा अभद्र, उसका मरना तय है, उसको हम मार देंगे। और एक तो लड़की भी कह रही है भाई, लड़कियों तक में ये सब भरा हुआ है।
और एक तो मैं आपको दिखा देता हूँ, चलिए एक ये दो तीन तो हैं, पढ़ लीजिएगा खुद पॉज करके। दूसरी चीज़ ये जो पुलिस वाली बात मैं कह रहा था, ये स्पेसिफिकली पुलिस वालों के लिए मेरा मैसेज है, Bangalore police, UP police, Delhi police, जो भी है, वो ये समझे कि आपकी ज़िंदगी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर कोई पुलिस वाला देख रहा है तो। और अगर आपके ऊपर कोई मॉब, इररिस्पेक्टिव कि वो मुसलमान है, हिंदू है, आ, कोई रिलीजियस ग्राउंड पे कोई कम्युनल राइट चल रहा है, कुछ भी है, अगर आपके ऊपर अटैक है डायरेक्ट तो आप फायर करिए, शूट टू किल, सीधा माथे पे। अगर दस पुलिस वाले शहीद हो जाएंगे इस दो कौड़ी की मॉब के चक्कर में, ये जो बेंगलोर में हुआ या यूपी में हुआ या कहीं भी, तो वो बर्दाश्त नहीं होगा किसी से, क्योंकि दस ये जो जिहादी आतंकी शहीद हो जाएं वो ज़्यादा बेहतर है हमारे लिए, उनकी हमें समाज में ज़रूरत नहीं है। जो लोग अपने ही समाज को आग लगा के ख़त्म करना चाहते हैं, जिनको लगता है कि आ, हमें हम जो पब्लिक प्रॉपर्टी उसकी ज़रूरत नहीं है, और कुछ दिन बाद यही भीख मांगते फिरेंगे कि देखो पब्लिक में पब्लिक ट्रांसपोर्ट ख़राब है, अभी कल ही तो बस जलाई थी तुमने, तब तो ध्यान नहीं आया था। फिर कहेंगे देखो पुलिस बल नहीं है, कोई पुलिस की रोमिंग नहीं होती कि आ, कोई ख़तरा हो तो, या फिर पुलिस पेट्रोलिंग पे नहीं निकलती। फिर एक दिन पहले तो तुमने खुद ही इनों की गाड़ियाँ जलाई थी और पुलिस वालों को मारा पीटा था। ये दोहरा चेहरा है और ये सबका है। तो पुलिस के लिए मेरा यही है कि अगर पुलिस को बंदूक दी गई है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी से दी गई है, अपनी सुरक्षा के लिए दी गई है, समाज की सुरक्षा के लिए दी गई है। ये मैं कुछ नया नहीं बता रहा हूँ, बस आप लोग अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ के चक्कर में प्रेशर में यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन थोड़ा दिलेर बनिए, करेजियस बनिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी उन दंगाइयों की ज़िंदगी से ज़्यादा ज़रूरी है जो उस भीड़ में आके, उस मॉब में आके आपको चोट पहुंचाना चाहती है, आपको मारना चाहती है। और इसके लिए स्टेप सरकारों को लेना चाहिए, चाहे सेंट्रल हो चाहे स्टेट हो। एक बिल लाए, उसको एक्ट बनाए और उसमें ये चीज़ें हों कि पुलिस को ये आज़ादी हो कि अगर ऐसी ऐसी कंडीशन है तो उसके पास पूरी आज़ादी है कि मॉब में फायर कर सके सेल्फ डिफेंस में। खैर, इस वीडियो का कंक्लूजन मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि देखिए, आपको कई बातें पता चली। पहली बात ये पता चली कि ये मज़हब अरबी है और यहाँ के अरब में जब पूरी सिविलाइजेशन दुनिया की फल फूल रही थी, वहाँ पे लोग गंवार थे, एकदम जाहिल थे, बिल्कुल पढ़ाई लिखाई की बिल्कुल आभा, मतलब कि पढ़ाई लिखाई की इतनी कमी थी, इतनी कमी थी कि इन लोगों को बोलना और लिखना कुछ नहीं आता था, इतनी जाहिलियत थी। कोई अगर मुझे देख रहा है Islam पसंद आदमी, तो मुझ पे भड़कने से पहले गूगल कर लो कि अरब वर्ल्ड में पढ़ाई की क्या हालत थी उस वक्त। दूसरी चीज़ ये, और उसी का नतीजा आपने वो वाली जो वीडियो देखी जिसमें वो कह रहा है कि साइंस छोड़ के, मौलाना कह रहा जो भी है वो साइंस छोड़ के कुरान में लिखी हुई बातों पे आओ, जो सरासर उसने जो भी कोट किया है कि धरती का ना घूमना, सूरज का ऐसे ऐसे घूमना, पता नहीं क्या आप आपने सुना होगा, तो कितना सच है आप सुन के समझ सकते हैं। तो एक तो वो, वो उसी जाहिलियत का नतीजा है, उसी पढ़ाई लिखाई का। तीसरा वो कि इन लोगों ने खुद ही एक्सेप्ट किया, इन्होंने खुद ही एक्सेप्ट किया। और कुरान का वो वर्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आप देख लीजिए, साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर ऐसा करेंगे आप तो सज़ा मिलेगी आपको, और ये लोग वही फॉलो करते हैं। तो इनकी कोई गलती नहीं है, ये जो पढ़ के आते हैं ये वही फॉलो करते हैं, इनकी अपना कोई लगाव नहीं है। कुरान में लिखा है कि प्रॉफिट पे बुरा बोलोगे, अल्लाह को बुरा बोलोगे, तुम्हारी जान जाएगी, तुम्हारे साथ यही होना है, पनिशमेंट मिलनी ही मिलनी है। तो इनकी कोई गलती नहीं है, मैं इनकी गलती नहीं मानता, इनका इनका रूट, इनकी जड़ ही बेकार है। और चौथी चीज़ ये है कि हमारी पुलिस के लिए स्पेशली एक्ट बनना चाहिए कि ऐसी जब स्थिति पैदा हो जाए तो उनको ओपन फायर करके, चाहे इसके बदले डिफेंस में किसी की जान भी लेनी पड़ जाए, तो आप ऐसा करिए। एक पुलिस वाला चाहे तो एक पिस्टल से पूरी मॉब कंट्रोल कर सकता है, अगर छः की छः या जितनी भी गोलियां होती हैं उतारना शुरू कर दे एक एक करके सब में, एक एक गोली भी एक एक दो दो आदमी को मारने लगे ना, चुन चुन के मारे, तो ये भीड़ भीड़ की फटके पचास हो जाएगी और इतनी दूर भागेगी, इतनी दूर भागेगी कि अपने घर का रास्ता भूल जाएगी। तो पुलिस को पावर दीजिए, ये मेरी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है। अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, सपोर्ट करते हो अगर मुझे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मैं मुझे नहीं पता कि कितने लोग करते हैं मुझे सपोर्ट, लेकिन कमेंट में जब मैं देखता हूँ तो मुझे अच्छा लगता है कि लोग सपोर्ट तो करते हैं, लेकिन अगर वो लोग शेयर नहीं करेंगे वीडियो की रीच उतनी रह जाएगी। आपके लिए बस मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, अच्छा लगे तो लाइक शेयर, नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। jai hind, Vande Mataram.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।